हेलो डियर, तो स्वागत करता हूं जितने भी फर्स्ट ईयर के डियर स्टूडेंट है। तो आपको पता है कि पंजाब में आपका एग्जाम चल रहा है फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का। तो आपके लिए मैं जो भी प्रश्न था वो मैं आपको लेकर करा दिया हूं। यह 2022 से 23 के लिए एग्ज़ाम चल रहा है। आज लास्ट पेपर था फर्स्ट ईयर का, जिसका वीडियो आप सभी के सामने मैं लेकर आया हूं। देखिएगा कि Community Health Nursing में जो मैंने पढ़ाया है वहां से प्रश्न आए हैं या नहीं आए हैं। इसी पर्पज़ से मैं वीडियो लाता हूं ताकि आप लोगों के अंदर विश्वास जगे कि हाँ, मैं जो पढ़ाता हूं वह हर स्टेट में कामयाब है। ठीक है, चलिए देख लीजिए community health nursing one Punjab registration council की तरफ से एग्जाम जो हो रखा है उसका पेपर हमारे पास आ चुका है। ठीक है, देख लीजिए, पहला प्रश्न है आपके सामने में है, डिफिनीशन है, छः में से पाँच का जवाब देना है, दस नंबर। वेंटिलेशन पढ़ा चुके हैं, बीएमआई पढ़ा चुके हैं, प्रोटीन पढ़ा चुके हैं, मोटापा और जीरियाट्रिक डाइट यानी वृद्ध व्यक्तियों का कैसा आहार देना चाहिए, सब चीज़ पढ़ा चुके हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरा है पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, लॉन्ग क्वेश्चन है। क्या हमने आपको फैमिली हेल्थ केयर के बारे में नहीं पढ़ाया है, पारिवारिक स्वास्थ्य देखभाल नहीं पढ़ाया है? जाके वीडियो देखिए, बाईस से तेईस सेशन में पढ़ाए हैं कि नहीं। Concept, goal and objectives of family health care nursing, क्या पारिवारिक स्वास्थ्य देखभाल के क्या उसका लक्ष्य है, क्या उद्देश्य है, क्या मैंने नहीं पढ़ाया? बिल्कुल पढ़ाया, जाके देखिए। उसके बाद Community Health Nursing में नर्स के द्वारा प्रोवाइड कर रहे सेवाओं का वर्णन करना है कि एक नर्स जो है, कम्युनिटी हेल्थ नर्स जो है वह पारिवारिक स्वास्थ्य देखभाल में क्या-क्या चीज़ सेवा दे सकती है, उसका वर्णन करना है। क्या आपको नहीं पढ़ाया? जाके देख लीजिए, नहीं पढ़ाए हैं तो फिर कहिएगा। ठीक है, टोटली पढ़ा चुके हैं पंद्रह नंबर। अब आता है एक और पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, लॉन्ग क्वेश्चन में है, कहता है माइनर एलिमेंट। माना माइनर एलिमेंट का मतलब होता है कि लघु विकार, मतलब जो छोटे-छोटे बीमारियां हैं वह कौन क्या होता है, तो छोटे-छोटे बीमारियां के बारे में, लघु विकार के बारे में बताना था। लघु विकार के हम जो है समुदाय के लेवल पर कैसे उसका उपचार करते हैं, इनलिस्ट भी करना है। ठीक है, मतलब जितने भी जैसे सर दर्द, बुखार दर्द, बॉडी शरीर दर्द, जो है डायरिया, ये सब माइनर एलिमेंट होता है, तो इन सब का नाम लिखना था, जो कि मैंने बहुत सारे बीमारी के नाम आपको बता चुके हैं। ठीक है, explain nursing role in treatment of various minor जो है element and principle of management of minor element by a nurse. क्या हमने आपको प्रिंसिपल ऑफ माइनर एलिमेंट नहीं पढ़ाए हैं? सूक्ष्म जीवों, सॉरी लघु विकार के प्रबंध कैसे किया जाता है नहीं पढ़ाए हैं? बिल्कुल पढ़ाए हैं, जाके आप लोग देखिए। तो जो पढ़ेंगे रेगुलर उन्हीं को पता होगा, जो नहीं पढ़ेंगे उनको पता ही नहीं होगा कि माइनर एलिमेंट होता क्या है।
ठीक है, तो ये भी लॉन्ग क्वेश्चन आपको मैंने पढ़ा रखा था। अब आता है शॉर्ट नोट्स के तरफ। तो शॉर्ट नोट्स में चार में से कोई तीन का ही जवाब देना है, पाँच नंबर का एक है, पंद्रह नंबर। फूड एंड न्यूट्रिशन यानी भोजन और पोषण के बारे में बताना है। तो क्या हम आपको नहीं पढ़ाए हैं? बिल्कुल पढ़ाए हैं। इम्यूनाइजेशन शेड्यूल भी पढ़ा चुके हैं, मेथड ऑफ हेल्थ एजुकेशन भी पढ़ा चुके हैं, रेफरल सिस्टम भी पढ़ा चुके हैं, बट आपको इन चारों में से कोई तीन ही बनाना था, जो अच्छे से आए बना देना था। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है पांचवा, पांचवा क्वेश्चन है यहाँ पे एनी फोर, यानी पाँच में से कोई चार ही बनाना है। रिकॉर्ड और रिपोर्ट्स भी पढ़ा चुके हैं, कम्युनिकेशन स्किल भी पढ़ा चुके हैं। ठीक है, आ, उसके बाद जो लोग रविवार के वीडियो देखे होंगे उनको कम्युनिकेशन, कम्युनिकेबल, कम्युनिकेशन स्किल मैंने रिवीजन में रविवार को ही ये चीज़ें पढ़ाया था, तो जो लोग पढ़ के गए होंगे उनको आराम से बन गया होगा। एयर एंड नॉइज पोल्यूशन, वायु और जो ध्वनि प्रदूषण होता है उसके बारे में बताना था, ये भी पढ़ा चुके हैं। उसके बाद मेंस्ट्रुएशन साइकिल और जो माहवारी स्वच्छता होता है उसके बारे में लिखना था। आवास, घर के बारे में लिखना था, तो घर क्या होता है, घर का क्या उद्देश्य, घर का क्या फ़ायदा होता है, ये बताना था। तो इस प्रकार से हमको इन पाँच में से कोई चार ही बताना था, बीस नंबर के था। कितना आसान प्रश्न है, लगभग लगभग मैंने सब पढ़ा दिया था। अगर आपको जितना जवाब पूछा गया है अगर उतना का भी जवाब देते तो आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन हम पढ़ा दिए हैं। अब जो लोग नहीं पढ़ेंगे उनको तो पता भी नहीं चलेगा कि हम कहाँ पढ़ाए हैं, क्या पढ़ाए हैं, ठीक है ना, तो उनको तो फिर तो कहीं दिक्कत होगा आगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, आप अपना ख्याल रखिएगा, धन्यवाद।